नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को।
पंकज मिश्रा फोन प्रकरण में ईडी के समक्ष पेश हुए साहिबगंज डीएसपी राजेंद्र दुबे, पूछताछ शुरू। रिम्स में रहने के दौरान पंकज मिश्रा से फोन पर बातचीत के मामले में ईडी के समक्ष साहिबगंज डीएसपी राजेंद्र दुबे उपस्थित हो गए हैं। उनसे पूछताछ भी शुरू हो गई है। बता दें कि पंकज मिश्रा 1000 करोड़ के अवैध खनन का मुख्य आरोपी है। हालांकि इस मामले में गुरुवार को साहिबगंज के डीएसपी राजेंद्र दुबे को ईडी के जोनल कार्यालय पहुंचना था, लेकिन वे एजेंसी के समक्ष उपस्थित नहीं हुए थे, जिसके बाद वह आज शुक्रवार को ईडी ऑफिस पहुंचे हैं, जहां उनसे ईडी फोन प्रकरण मामले में पूछताछ शुरू हो गई है। इससे पहले गुरुवार को दिन भर ईडी के अधिकारी राजेंद्र दुबे का इंतजार करते रहे। वहीं इस मामले में ईडी ने 6 दिसंबर को सूरज पंडित और 7 दिसंबर को चंदन यादव को पूछताछ के लिए समन किया था। ये दोनों भी ईडी के समक्ष हाजिर नहीं हुए थे। ईडी इस मामले में पुलिस पदाधिकारी व दोनों अन्य संदेहियों के उपस्थित नहीं होने को काफी गंभीर मान रही है। 14 जंगली हाथियों के झुंड ने एक व्यक्ति को मार डाला, धड़ से सिर ही गायब। कोडरमा जिला में जंगली हाथियों का आतंक जारी है। 14 जंगली हाथियों के झुंड ने फिर एक व्यक्ति की जान ले ली है। मृत व्यक्ति का सिर गायब है। काफी खोजबीन के बाद भी सिर का हिस्सा नहीं मिल पा रहा है। कुरडेग प्रखंड अंतर्गत हेडमा पंचायत के सागजोर गांव का मामला है, जहां गुरुवार रात्रि करीब 12:30 बजे के लगभग 14 हाथियों के झुंड ने कमल प्रधान नामक एक व्यक्ति को बुरी तरह से कुचलकर मार डाला। मिली जानकारी के अनुसार हाथियों के झुंड खलिहान में रखे अनाज को चाट कर रहे थे। इसी दौरान भगाने गए कमल प्रधान को हाथियों के झुंड ने पटक कर मार डाला। घटना की जानकारी होने पर ग्रामीणों ने मौके पर पहुंचकर देखा तो मृतक का सिर गायब है, जिसकी काफी खोजबीन के बाद पता नहीं चल पा रहा है। जंगली हाथियों के द्वारा यह अब तक का सबसे भयावह तरीके से किसी व्यक्ति को मारा गया है, जिसके धड़ से सिर ही गायब है। बोकारो के सेक्टर 6 में 8 दुकानें जलकर खाक, 48 घंटे में दूसरी घटना। बोकारो जिले के सेक्टर 6 थाना क्षेत्र में देर रात भीषण आग लग गई। इस आग लगी की घटना में 7 से 8 दुकानें जलकर खाक हो गई। ये घटना बीती रात की बताई जा रही है। आग लगी की घटना की मुख्य वजह बारातियों के द्वारा पटाखा फोड़ना बताया जा रहा है। इस हादसे के बाद मौके पर पहुंची 4 दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबू पाया। इस घटना में 10 लाख से अधिक के नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा है। आग सड़क किनारे बनी झोपड़ी और गुमटीनुमा दुकानों में लगी थी। इस आग लगी की घटना के बाद दुकानदारों का रो रो कर बुरा हाल है। कई रजाई की दुकान पूरी तरह से जलकर खाक हो गई है। दुकानदारों ने बताया है कि इस घटना में 5 से 6 लाख का सामान पूरी तरह से जलकर खाक हो गया है। बता दें कि बोकारो में पिछले 48 घंटे में यह दूसरी घटना है। बुधवार की रात भी पटाखे की वजह से सेक्टर 1 स्थित राम मंदिर मार्केट की 4 दुकानें जलकर खाक हो गई थी। कोडरमा पुलिस की ओर से चलाया जा रहा नशा मुक्ति अभियान, स्कूली बच्चों ने भी लिया हिस्सा।
झारखंड के कोडरमा में समाज को नशा मुक्त बनाने के लिए पुलिस की ओर से अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के तहत दूर के इलाकों में बसे लोगों को जागरूक किया जा रहा है, जिससे नशे का कारोबार रुक सके, साथ ही नशा मुक्त समाज भी बन सके। इस अभियान में पुलिस के साथ स्कूली बच्चों ने भी अपनी भागीदारी दी है। जिंदगी को हाँ, नशा को ना के नारे के साथ कोडरमा पुलिस की ओर से नशा मुक्ति अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के तहत उन इलाकों को चिन्हित किया गया है जिन इलाकों से बड़े पैमाने पर नशे का कारोबार होता रहा है। साथ ही जिन इलाकों में ज्यादा लोग नशा करते हों, ऐसे इलाकों में नशा मुक्ति के लिए स्कूली बच्चों की भी मदद ली जा रही है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
झारखंड हाईकोर्ट ने राज्य सरकार पर लगाया पचास हजार रुपए का जुर्माना। ये है मामला। झारखंड हाईकोर्ट ने राज्य सरकार पर पचास हजार रुपए का जुर्माना लगाया है। मिली जानकारी के मुताबिक फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी एफएसएल में चतुर्थ वर्गीय पदों पर नियुक्ति मामले में गलत जानकारी दिए जाने पर यह जुर्माना लगाया गया है। कोर्ट ने सुनवाई के दौरान तल्ख टिप्पणी करते हुए कहा है कि सरकार ने हाईकोर्ट का वक्त बर्बाद किया, कई निर्देशों के बाद भी अभी तक नियुक्ति प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई। गार्ड ने ही मालिक से मांगी थी चालीस लाख रंगदारी, गिरफ्तार। रांची के सुखदेवनगर इलाके में रहने वाले एक बड़े कारोबारी से 40 लाख की रंगदारी मांगने वाले शख्स को पुलिस ने रातों से गिरफ्तार कर लिया है। उसका नाम संदीप कुमार महतो है और वह कमड़े का रहने वाला है। आरोपी कारोबारी के यहाँ ही सुरक्षा गार्ड है। आरोपी के पास से रंगदारी मांगने में इस्तेमाल दो मोबाइल भी पुलिस ने जब्त किया है। पूछताछ में आरोपी ने पुलिस के समक्ष अपना जुर्म स्वीकार किया है। पूछताछ में पुलिस को यह जानकारी मिली है कि आरोपी का कारोबारी के परिवार से पुराना रिश्ता था। उसके परिवार के छह सदस्य कारोबारी के यहाँ काम कर चुके हैं। इधर पुलिस मामले में गार्ड के अलावा अन्य लोग की संलिप्तता का भी पता लगा रही है, क्योंकि रंगदारी नहीं देने पर जान से मारने की धमकी दी गई थी। पीजी में दाखिला का आखिरी मौका कल तक। जमशेदपुर के कोल्हान विश्वविद्यालय में दाखिला लेने से वंचित विद्यार्थियों को पीजी में नामांकन लेने का आखिरी मौका दिया गया है। 10 दिसंबर तक ऐसे विद्यार्थी पीजी में दाखिला ले सकते हैं जिन्होंने पहले चांसलर पोर्टल पर आवेदन किया था, लेकिन किसी कारणवश दाखिला नहीं ले पाए थे। कोल्हान विश्वविद्यालय की ओर से ऐसे विद्यार्थियों के लिए कॉलेजों के सीट न होने पर अतिरिक्त दस प्रतिशत सीट बढ़ाने का भी विकल्प दिया गया है। दस दिसंबर के बाद पीजी में अतिरिक्त दाखिला नहीं लिया जाएगा। इसमें भौतिकी, हिंदी, इतिहास, राजनीतिक विज्ञान, भूगोल, गणित हो भाषा में दाखिला लेने के इच्छुक विद्यार्थी नामांकन करा सकते हैं। हॉकी वर्ल्ड कप की ट्रॉफी आज पहुंचेगी रांची, खेल प्रेमी कर सकेंगे दीदार। ओडिशा के राउरकेला और भुवनेश्वर में अगले साल 13 जनवरी से पुरुष हॉकी विश्व कप का आयोजन होने वाला है। इस हॉकी विश्व कप की ट्रॉफी आज शुक्रवार को रांची पहुंचेगी। गुरुवार को गुवाहाटी में झारखंड हॉकी संघ के महासचिव विजय शंकर सिंह और सीईओ रजनीश कुमार ने असम हॉकी संघ के पदाधिकारी से ट्रॉफी प्राप्त किया है। झारखंड हॉकी संघ के पदाधिकारी ट्रॉफी लेने के बाद आज शुक्रवार की शाम बिरसा मुंडा एयरपोर्ट ट्रॉफी लेकर पहुंचेंगे। इसके बाद बिरसा चौक पर विश्व कप ट्रॉफी को प्रदर्शित किया जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार ग्यारह दिसंबर को ट्रॉफी को मोरहाबादी मैदान में खेल प्रेमियों के लिए प्रदर्शित किया जाएगा। इसको लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई हैं।
गांव में घुसे गजराज, दहशत में ग्रामीण, मौके पर पहुंची वन विभाग की टीम। जाड़े का मौसम शुरू होते ही झारखंड की राजधानी रांची सहित आसपास के इलाकों में जंगली हाथियों का उत्पात एक बार फिर से शुरू हो गया है। ताजा मामला रांची के ओरमांझी थाना क्षेत्र का है। यहां के बारीडीह गांव में जंगली हाथियों के झुंड में से पिछड़कर एक जंगली हाथी गांव में घुस गया है। ग्रामीणों ने मामले की जानकारी वन विभाग को दी है, जिसके बाद वन विभाग की एक टीम मौके पर पहुंची और जंगली हाथी को वापस जंगल में भगाने की कोशिश में जुटी हुई है। बारीडीह गांव के रहने वाले रविंद्र ने बताया है कि रात के समय ही एक जंगली हाथी गांव में घुस आया। हालांकि उन्हें इसकी जानकारी सुबह में मिली, जब अपने खेत जा रहे एक ग्रामीण ने हाथी को देखा। ग्रामीणों ने पहले तो खुद से ही जंगली हाथी को भगाने का प्रयास किया, लेकिन वह नहीं भागा, जिसके बाद वन विभाग की टीम को मामले की जानकारी दी गई। ग्रामीण अपने फसलों के नुकसान को लेकर डरे हुए हैं। कई स्थानों पर धान की तैयार फसल काटकर खलिहान में रखी गई है। ऐसे में अगर हाथी वहां पहुंचता है तो काफी नुकसान हो सकता है। मिली जानकारी के अनुसार दो दर्जन से ज्यादा जंगली हाथी फिलहाल गांव के पास वाले जंगल में डेरा डाले हुए हैं। उन्हीं हाथियों में से एक गांव में घुस आया है। फिलहाल विभाग की टीम हाथी को भगाने की कोशिश में लगी हुई है। दो से अधिक संतान वाले को चुनाव लड़ने पर रोक के खिलाफ हाईकोर्ट में याचिका दायर। झारखंड में दो से अधिक बच्चों वालों को निकाय चुनाव लड़ने से वंचित रखने के खिलाफ हाईकोर्ट में याचिका दायर की गई है। रांची के रहने वाले कृष्णा कुमार ने याचिका दायर कर राज्य सरकार के निकाय चुनाव नियमावली को संविधान के अनुरूप नहीं बताया है। याचिका में कहा गया है कि इस नियमावली से चुनाव में समानता के अधिकार का हनन हो रहा है। नियमावली में कहा गया है कि दो से अधिक संतान वाली महिला या पुरुष निकाय चुनाव लड़ने के योग्य नहीं होंगे। यदि दो संतान नौ फरवरी दो हज़ार तेरह से पहले की है तो वह चुनाव लड़ सकते हैं। संतान की परिभाषा में जुड़वा और गोद लिया बच्चा भी शामिल है। चुनाव लड़ते समय सभी अभ्यर्थियों को स्वघोषणा देकर यह बताने को कहा गया है कि उनके पास दो से अधिक संतान नहीं है। याचिका में कहा गया है कि निकाय चुनाव के लिए बनाई गई सरकार की यह नियमावली संविधान की मूल भावना के विपरीत है, इस कारण इसे रद्द कर दिया जाना चाहिए। ग्यारह सौ छियासी जगहों में मिली बिजली चोरी। बिजली चोरी पकड़ने के लिए कल प्रदेश भर में अभियान चलाकर एक दिन में चार हज़ार छह सौ चौंतीस परिसरों में छापेमारी की गई। इनमें से ग्यारह सौ छियासी परिसरों में बिजली चोरी पकड़े जाने पर इनसे करीब दो करोड़ रुपए का जुर्माना वसूला गया। इसके साथ ही प्राथमिकी भी दर्ज की गई है। छापेमारी के दौरान रांची में सत्तर, गुमला में चौंतीस, जमशेदपुर में एक सौ बत्तीस, चाईबासा में छियानवे, धनबाद में बिरासी, चास में छियासी, डाल्टनगंज में एक सौ बिरासी, गढ़वा में अड़तालीस, दुमका में उनसठ, साहिबगंज में सतहत्तर स्थानों पर बिजली चोरी पकड़ी गई। इसी प्रकार गिरिडीह में साठ, देवघर में एक सौ नौ, हजारीबाग में बिरासी, रामगढ़ में चौवालीस व कोडरमा में पच्चीस स्थानों पर बिजली चोरी के मामले सामने आए। सातवीं से दसवीं जेपीएससी परीक्षा का कट ऑफ मार्क्स जारी करने की याचिका।
जेपीएससी द्वारा आयोजित सातवीं से दसवीं सिविल सेवा परीक्षा का कट ऑफ मार्क्स जारी करने के लिए हाईकोर्ट में रिट याचिका दायर की गई है। आयोग की अनुशंसा पर राज्य सरकार ने सातवीं से दसवीं सिविल सेवा परीक्षा में पास हुए आवेदकों की नियुक्ति भी कर ली है, लेकिन आयोग ने अब तक कट ऑफ मार्क्स जारी नहीं किया है। सूचना अधिकार आवेदन के आलोक में प्रथम अपीलीय अधिकारी के आदेश के बावजूद इसकी जानकारी नहीं दी गई। कट ऑफ मार्क्स जारी करने की मांग को लेकर सोनू कुमार रंजन सहित अन्य ने रिट याचिका दाखिल की है। इसमें राज्य सरकार, जेपीएससी, कार्मिक सचिव को प्रतिवादी बनाया गया है। याचिका में कहा गया है कि आयोग ने सातवीं से दसवीं संयुक्त सिविल सेवा परीक्षा के लिए मई 2022 में अंतिम रूप से परीक्षा फल प्रकाशित किया। इसके आलोक में राज्य सरकार ने सफल उम्मीदवारों को नियुक्ति कर ली है। हालांकि अब तक आयोग ने सफल उम्मीदवारों का कोटिवार कट ऑफ मार्क्स जारी नहीं किया। आयोग की यह कार्रवाई पारदर्शिता के लिए निर्धारित उसके अपने ही नियम के खिलाफ है। पकड़ा गया पल्लवी का हत्यारा, खुलेंगे कई राज, मां ने पुलिस को बताया हत्या से कुछ देर पहले ही किया था कॉल, कहा झगड़ा हो गया। रांची के बीआईटी मेसरा की छात्रा पल्लवी का हत्यारा बिहार के आरा से पकड़ा गया है। पल्लवी की हत्या करने के बाद ही आरोपी बनारस फरार हो गया था। पुलिस बनारस पहुंचती इससे पहले आरा भाग गया। यहां से भी वह किसी तीसरी जगह फरार होने के चक्कर में था, तभी पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। 5 दिसंबर को रांची के टाटी सिलवे स्थित आरा गेट रेल पटरी पर लहूलुहान हालत में पल्लवी की लाश मिली थी। इस घटना को आत्महत्या साबित करने की कोशिश की गई थी, लेकिन रेलवे ट्रैक से दूर पड़े होने और आसपास के लोगों के बयान से यह साबित हो गया कि हत्या है। स्थानीय लोगों ने बताया है कि दोनों में किसी बात को लेकर जोरदार बहस हो रही थी। अपनी मां से फोन पर पल्लवी ने कहा था कि उसका किसी लड़की से झगड़ा हो गया है। इसके बाद फोन डिस्कनेक्ट हो गया। रांची चाईबासा मुख्य मार्ग पर सड़क दुर्घटना, एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल। रांची चाईबासा मुख्य मार्ग एनएच पचहत्तर टेबू रांगामाटी गांव के पास सड़क दुर्घटना से तारो बेड़ा निवासी 40 वर्षीय एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया। आनन फानन में घायल व्यक्ति को अनुमंडल अस्पताल में भर्ती कर प्राथमिक उपचार किया गया, जिसके बाद बेहतर इलाज के लिए घायल व्यक्ति को जमशेदपुर रेफर कर दिया गया। इस दुर्घटना से सुनील पूर्ति का दाहिना पैर टूट गया है, जबकि शरीर के कई हिस्सों में चोट लगी है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।